इस वीडियो में हम लव और रिलेशन से रिलेटेड वर्ड को हिंदी और इंग्लिश में सीखेंगे। ये है पार्ट टू। इसका पार्ट वन ऑलरेडी बन चुका है क्योंकि बहुत सारे वर्ड्स मीनिंग थे तो मुझे पार्ट टू भी बनाना पड़ा। चलिए सो वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला है मोहब्बत। आप किसी को मोहब्बत करते हो, इसको इंग्लिश में बोलते हैं डिवोशन। डिवोशन। नेक्स्ट है इसकबाजी करना, यानी किसी को पसंद नहीं है फिर भी आप उसको परेशान कर रहे हो, इसकबाजी कर रहे हो, इसको इंग्लिश में बोलते हैं फ्लर्ट। फ्लर्ट। नेक्स्ट है प्यार में पड़ना। किसी के प्यार में आप पड़ जाते हो, इसको इंग्लिश में बोलेंगे fall in love. Fall in love. अगला वर्ड है मोहित करना। किसी से आप मोहित हो जाते हैं, कोई आपको मोहित कर देता है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं इंचेंटेड। नेक्स्ट है आंख मारना। यस, आंख मारने को इंग्लिश में बोलेंगे wink at. W I N K A T यानी विंक एट। नेक्स्ट है पलके झुकाना या पलके झपकाना, इसको इंग्लिश में बोलेंगे ब्लिंक द आई लिड्स. पलके झुकाना या पलके झपकाना को blink the eyes eye lids बोलते हैं। नेक्स्ट है मनोहर। आपका जो मन हर लेता है उसको हिंदी में मनोहर बोलते हैं, जो आपका मन प्रसन्न कर देता है। इंग्लिश में बोलेंगे एलरिंग। एलरिंग। नेक्स्ट वर्ड है बहुत चाहना। आप किसी को बहुत प्यार करते हो, बहुत चाहते हो, उसको इंग्लिश में बोलेंगे एडोर। एडोर। नेक्स्ट है तमन्ना। आपको किसी चीज़ की तमन्ना है, उसको इंग्लिश में बोलेंगे विश। नेक्स्ट है कसम खाना। किसी की कसम खाते हो, इसको इंग्लिश में बोलते हैं swear. S W E A R, swear. अगला है जासूसी। किसी की जासूसी करते हैं जब, उसको इंग्लिश में बोलेंगे spy. S P Y, spy. Next word है पुराना प्यार। आपका पुराना प्यार आपके पास लौट के आता है, उसको बोलते हैं old flame. Old flame. Next है धोखा देना। धोखा देने को इंग्लिश में बोलेंगे cheat. C H E A T A T, cheat. Next word है शर्माना। कोई आपको इजहार करता है और आप शर्मा जाते हो, इसको इंग्लिश में बोलेंगे ब्लश। यस, ब्लश। नेक्स्ट है रुमानी। रुमानी को इंग्लिश में बोलेंगे romantic. R O M A N T I C, romantic. So ये था आज का वीडियो। अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगा है, कुछ सीखने को मिला है, तो प्लीज़ चैनल से पहले चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए।